एक विवाहिता ने प्यार के कारण अपने पति के साथ रहने से इनकार कर दिया। इस मामले में घंटों हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा और स्वजनों के समझाने के बाद भी ससुराल नहीं गई। इस दौरान अपने प्रेमी के साथ रहने की बात कह रही है। थाने में ही लड़की स्वजनों से बार बार अपने प्रेमी से बात करने के लिए फोन मांग रही थी। अंत में स्वजनों ने लड़की को फोन दे दिया। इसके बाद लड़की ने प्रेमी से बात की तो प्रेमी ने शादी से इनकार कर दिया। बावजूद लड़की ससुराल जाने के लिए राजी नहीं हुई। मिली जानकारी के अनुसार चिहाड़ गांव निवासी भूदेव चौधरी का एक वर्ष पहले Rajoun के खैरा गांव की लड़की के साथ विवाह हुआ था। इसके बाद तीसरे युवक की एंट्री पर वैवाहिक जीवन में दरार पड़ गया। इस बात की जानकारी उस वक्त हुई जब पत्नी पति के साथ रहना पसंद नहीं करने लगी। इस बात की जानकारी पति द्वारा अपने सास ससुर को दिया गया, जहां रिश्ते को कायम रखने के लिए स्वजनों द्वारा पूर्व में पंचायती बुलाई गई थी, लेकिन कुछ दिन बाद पंचायत के फरमान को नजरअंदाज कर दिया गया। शनिवार की संध्या मामला थाना पहुंचा। मौके पर पुलिस ने लड़की को प्रेमी युवक Rajoun थाना क्षेत्र के खैरा गांव निवासी राहुल कुमार से फोन पर बात कर थाना बुलाने की बात कही तो अपनी शादी कहीं और लग जाने की बात कहकर आने से मुकर गया। इधर इस मामले को लेकर Barahat थानाध्यक्ष शंकर दयाल प्रभाकर ने बताया कि लड़की को समझाकर मामले को शांत कर दिया गया है और लड़की को माता पिता के साथ भेज दिया गया है।
हमें बेटी के शादी करा देलो छियै आ शादी करा के हम जमाय हाथमे दे देलियै।
हाँ। हम्म।
जमाय साहब बेसी साउस से बेसी बढ़ी गेलै, मैं नहीं रखा पारी रहलो छै, नहीं रखा पारी रहलो छै तऽ हमें थमा ने देलियै जमाय का।
हम्म हम्म।
अब जब बिगड़ी रहलो छै तऽ ओकरो सुधार नहीं होता तऽ सुधार थाना अयलै, थाना अयलै तब थानामे जे रिपोर्ट होतै वो फैसला होतै।
हम्म। हम्म।
अब आर की होतै?
हम्म। क्या बोलती है आपकी बेटी?
हाँ,
क्या बोलती है? नहीं जाएंगे।
बेटी बोलै छै कि हम दमादर पास नहीं जेबै,
तो आपका क्या कहना है?
हमरा कहना छै कि हमरा घर बसाना छै।
कौन है तुम्हारी ये?
पति है, पत्नी है,
पति पत्नी हो? अच्छा, क्या नाम है इसका?
रेशमी कुमार।
तुम्हारा घर कहाँ है?
चिहार।
क्या प्रॉब्लम है इसको?
वही बोलता नहीं रहेंगे, बोलता नहीं रहेंगे, नहीं मालूम वो कहीं नहीं रहता वो उसको।
हैं? क्यों नहीं रहेंगे? तुम मारता है क्या?
नहीं नहीं।
नहीं, ऐसे नहीं रहेगा।
हाँ, बोलता डायरेक्ट आपके पास नहीं रहेंगे।
कहीं दूसरा जगह इसका संबंध है क्या?
हाँ हाँ, दूसरे जगह से बात करता है फोन पे।
हैं? फोन पे? तुम्हारे पास जाने के लिए तैयार नहीं है?
नाम बोलता है राहुल कुमार।
और तुम आते हो, आए हो थाना?
हाँ, इसको भाई इसका आवेदन देने के लिए, थाना में बोलने के लिए।
काहे के लिए आए हो थाना?
banka जिला के amarpur शहर के स्थानीय रेफरल अस्पताल परिसर में धूम्रपान दिवस के अवसर पर शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया। अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी के नेतृत्व में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी एवं कर्मियों ने शपथ लेते हुए कहा कि कभी भी शराब नशा का सेवन नहीं करूंगा। साथ ही आम लोगों को नशा का सेवन नहीं करने के लिए जागरूक करेंगे। इस अवसर पर स्वास्थ्य प्रबंधक Sunil Kumar Chaudhary, doctor Naval Kishore Shah, data operator Abhishek Kumar Ghosh, x-ray संचालक अंजनी कुमार, मोहम्मद बाबर, रविंद्र कुमार उर्फ भोला समेत अन्य स्वास्थ्य कर्मी मौजूद थे। banka जिला के Bounsi भागलपुर मुख्य मार्ग पर भागलपुर की ओर से आ रही एक अनियंत्रित ट्रक ने ब्लॉक रोड के समीप बाइक सवार और साइकिल सवार को टक्कर मार दी, जिससे पांच लोग जख्मी हो गए। स्थानीय लोगों के द्वारा पुलिस को सूचना दी गई, जिसके बाद घटनास्थल पर पुलिस वालों ने पहुंचकर जख्मियों को रेफरल अस्पताल Bounsi इलाज के लिए पहुंचाया, जहां ड्यूटी पर मौजूद डॉक्टर उत्तम कुमार ने सभी पांच व्यक्तियों का प्राथमिक उपचार करने के बाद एक बच्चे को सर में ज्यादा चोट लगने के कारण उसे और शेख हसनैन को बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायागंज रेफर कर दिया। अपराध की योजना में शामिल बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। Barahat एवं Bounsi थाना क्षेत्र में एक मई को अलग अलग लूट की घटना को गिरफ्तार बदमाश ने अंजाम दिया था। पुलिस ने रविवार की शाम धोबनी चौक के समीप से आरोपित अकबर अंसारी को पकड़ लिया। पुलिस ने जब इसकी तलाशी ली तो एक देसी कट्टा, दो गोली और दोनों जगहों पर लूटी गई मोबाइल फोन बरामद हुई। गिरफ्तार आरोपी अकबर banka थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम एकोरिया का रहने वाला है और एक सफेद रंग की अपाची गाड़ी को भी जब्त किया गया है। बताया गया दोनों लूट की घटना में भागलपुर के भी अपराधी शामिल है। थानाध्यक्ष शंकर दयाल प्रभाकर ने बताया कि एक मई को नेमुआ पेट्रोल पंप के समीप एक पिकअप चालक के साथ लूटपाट की घटना को अंजाम देने के बाद Bounsi थाना क्षेत्र अंतर्गत हिचला पेट्रोल पंप के पास भी लूटपाट की गई थी। पुलिस लगातार छापेमारी कर रही थी, इसी दौरान उसकी गिरफ्तारी हो गई। दो हज़ार सत्रह में बंधुआ कुरावा थाना क्षेत्र में भी एक लूट की घटना में वह जेल गया था। आरोपी भागलपुर के कुछ बदमाशों के साथ लूटपाट की घटना को अंजाम देता है। banka समाहर्ता के आदेशों उपरांत दंडाधिकारी एसडीएम मनोज चौधरी की उपस्थिति में जिला के Bounsi थाना क्षेत्र के चौदह कांडों में जब्त विदेशी शराब और देसी शराब का ड्रेन आउट विधि से विनिष्टीकरण किया गया, जिसमें Bounsi, Barahat एवं Rajoun थाना में अलग अलग कांडों में शराब जब्त किया गया था। विनिष्टीकरण में मद्य निषेध विभाग के पुलिस अधीक्षक, banka थानाध्यक्ष एवं अन्य पुलिसकर्मी मौजूद थे। amarpur थाना क्षेत्र के खुर्दकोला गांव में जमीन विवाद को लेकर मारपीट में बसंत तांती, गायत्री देवी व बबीता देवी जख्मी हो गए। जख्मियों का प्राथमिक उपचार रेफरल अस्पताल में किया गया। मौके पर जख्मी गायत्री देवी ने बताया कि गांव के ही सन्नी तांती के परिजन जबरन मेरी जमीन पर कब्जा करना चाहते हैं, जिसका विरोध करने पर सन्नी तांती, राजा तांती, कृष्णा तांती सहित अन्य लोगों के साथ मिलकर मारपीट कर जख्मी कर दिया। जख्मी ने थाने में लिखित आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है।